नमस्कार जैदन हंतरी आज हम रजस्वल्ला परिचरिया के बारे में देख रहे थे कि क्या उसको करना चाहिए और हाईजेनिक है क्या क्या उसका महत्व है वहम जब शरीर की स्थिती को, मन को, मन की स्थिती को, प्राण को, प्राण की स्थिती को और चेतना और चेतना की स्थिती का जब अध्येन करेंगे तब हमको ये अनुभूती होगी, अनुभव होगा, कि ये सब कुछ बहुत विचार कर या निर्विचार की अवस्था पर लिखा गया विचार है, वो बहुत थी सुक्ष्म होता है, तो जैसे अजारों साल पहले European countries में ये पता नहीं था कि नहीं दिखने वाले भी कोई जीव होता है, तो ये अमारे यहां पहले से ही बताया कि प्रसंगात, गात्रसमस परशाथ, एसे ही फेलने वाले रोग बताये, संक्रामक रोगों की एक पूरी सुची दी गई, बेक्टेरिया का वाइरस का अस्तीत होता है, उतना ही नहीं, उसके कितने प्रकार होते है, वो भी आ होती जाएगी, तो बहुत सारी परंपराओं में ये से बहुत से आचार होते हैं, जो हमने बताये थे, अब भाव प्रकाश संहीता में, भाव मिश्ट जी ने कुछ परिचरिया बताई है, वो थोड़ी हमने देखी थी, आर्तव स्रावादी दिव साथ, वहां से सुरू करक पर्ष्येद अपीनचपतिम, वहां तक हमने देखा था श्लोक में कि क्या क्या परिचरिया बताई है, अब एक और श्लोक जो उसके बाद का है, उसमें बोजन के पात्र के बारे में विचार किया गया है, जैसे उसके शरीर में से रजिस्रल स्वल्ला है, या कोई भी किसी अवस्था में जो नोर्मल अवस्था नहीं की जाती है, वो कही जाती है, या श्त्री हो या पुरूश हो, श्त्री को ये वस्था हर एक महिने में आती है, जो नोर्मल नहीं होती है, हम चाहे नोर्मल मान ले, वो खुद को भी अपने आपको नोर्मल माने, लेकिन नोर्मल क्योंकि शरीर में से कुछ निकल रहा है तत्व जो हमेशा नहीं निकलता है और उसके कारण उसमें के चित में चंचलता व्यगरता यह सभी रहता है इसलिए कुछ उसके मनों भावों को शरीर के धर्मों को भावों को ध्यान में रखते हुए पावमिश्र जी ने यह पावप जो बताया है तरीका वो भोजन का है उसमें भोजन हम जिस पात्र में करते है उस पात्र में कुछ अउश उसके रह जाते है और उस पात्र का भी प्रभाव हमारे पर पड़ता है इसलिए आयूर्वेद में किस पात्र में भोजन करना है उसकी बड़ी सूची दी गई है बड़ा एक लिस्ट दिया गया है अभी हम कभी जाधा रणता से भोजन वीधी के बारे में बताएंगे तब ये इसकी बात अवर्ष्य करेंगे कि किस पात्र में भोजन करें किस पात्र में भोजन न करें तो और कंट्री तो जब भोजन के बारे में ही विचार कर रही थी पकाने की कला वहाँ पर थी ही नहीं बिल्कुल उस समय पर अमारे यहां पात्रों का विचार किया गया था कि किस पात्र का भोजन किस गुण वाला होगा किस गुणान वित होगा चानक्या ने भी अपने अर्थ शास्त्र में राजा को सोने के पात्र में भोजन करने का बताया क्यूं बताया क्यूंकि ज्यादा तर जो विश पान कराया जाता है एक चालाकी से उसको विश दिया जाता है वो सबसे ज्यादा शक्यता राजा को होती है विशाक्त जो अन्न है विशाक्त अन्न यदी सुवर्ण की ठाली में गया तो सुवर्ण कलर बदल देता है सबसे बड़ा जहर का इफेक्ट सुवर्ण पर और सुवर्ण का असरविश पर है एसा दोनों का एसा सम्मंध है दोनों का प्रभावकारीता का तो इसलिए चानक यने अपने अर्थ सास्त्र में किस पात्रों में भोजन राजा को मंत्रियों को करना है उसके बारे में बहुत कुछ लिखा है यहां पर हम देखेंगे कि मेंसी साता है ओस्तरी को किस पात्र में भोजन करना है तो यह बताया है कि किस पात्र में भोजन करेगी तो करे शडावे परणेवा अर्थाद परणों के पात्र में भोजन करे यह यहां पर बताया है करेश रावे परणेवा हविश्यम त्रयम आहरेत तीन दिनों तक हविश्य अर्थात हविश्य इसको केते हैं जो सात्वी कन्न होता है जो हवन करके जो कुछ भोग लगा कर जो कुछ प्रसाद के रूप में लेते तो तामस अन्न लेने का यहां मना किया है अति उष्ण तिक्ष्ण अन्न लेने का यहां पर मना किया गया है फिर क्या बताया कि ये पात्र के साथ परण का कोई पात्र लेले जो हाईजेनी को केले के पत्ते को माना गया है या पलाश के पत्ते को माना गया है ये नहों सके तो कोई भी प्रकार की ऐसी थाली जो सिंपल हो कोई धातू की नहों तो इस प्रकार की थाली में पोजन करने का बताया है फिर अविश्य अन्न अर्था तामस नहों जैसे प्याज, लसून, चटनी एसे पदार्थ नहीं खाने है उस समय क्योंकि उश्णता शरीर में है अंदर टेंपरेचर यद्य पी हम थर्मोमेटर से ना पेंगे तो इतना ही नोर्मल बताएगा लेकि एक प्रकार की उश्णता जो बाहर फिल नहीं होती है एसी उश्णता शरीर में रहती है क्योंकि उश्णता की बज़से ही वो स्राव होता है स्राव को करने के लिए उश्णता को करना जरूरी हो जाता है जैसे हम घृत निकालने के लिए के गरम करते हैं पात्र को ओ गरम होगा तब तो ओ लिक्विफाई होगा लिक्विफाई होने के बाद ओ निकल पाएगा उसी तरह से यहां पर होता है तो ये एक बताया कि करे शड़ावे परणेवा हविश्यम त्रयमाहरेत आगे बताते हैं अश्रुपातम नखचेदम अभ्यंगम अनुलेपनम अश्रुपातम नखचेदम अश्रुपात नहीं करना है आसू नहीं निकालने है क्योंकि ओ दुखी रहेगी तो प्रभाव सबसे ज्यादा गरभाशई के उपर सबसे सेंसिटिव स्थान हो रोना भी सेंसिटिव ववस्ता में उसका प्रभाव गरभाशई पर वो प्रक्रिया बीज निर्मान की बीज उसके साथ जाएगा ओ दूशी तता बीज में तो रोना नहीं है अश्रुपात नहीं करना है नख छेद नहीं करना है अब नख नाखुन काटने का मना किया है उसका भी बहुत बड़ा विज्ञान है तो नाखुन नहीं काटने है ये तीन दिनों में तो अश्रुपातम नख छेदम आगे क्या बता रहे है भूमी खननम उसमें अश्रुपातम नख छेदम अभ्यंगम अनुलेपनम अभ्यंगर्थात मसाज नहीं करना है मसाज करेंगे तो रक्त के परीब्रमन पर उसकी असर होगी तो अभ्यंग करने का मना किया है उस बाकी के दिनों में अभ्यंग करना है मसाज करना है मालिस करना है क्योंकि रोज करना है हो लेकिन यहाँ पर सर्क्यूलेशन बढ़ जाएगा तो रक्त स्राव में तकलीफ सामने अनुलेपन, चंदनाधी का लेप करते है रोज, वो नहीं करना है, सामन्य दिवसों में वो करशकते हैं, लेकिन इंदिनों में यह नहीं करना है, क्यों नहीं करना है? क्योंकि उस से परीब्रमन थोड़ा कम हो जाता है जैसे शांत होता है तो उस तरह से शांत हो जाता है जो जो रक्त के परीब्रमन को उत्तेजित करने वाली बात हो उसको भी छोड़ने का बताया है और जो जो ये परीब्रमन को शांत कर देती है उसकी गत्ती को थोड़ा कम कर देती है उसका भी मना कर किया गया है अभ्यंगम अनुलेपनम तो ये पुरी परिचरिया ये श्लोक में बताई कि करेश अरावे परणेवा हविश्यम त्रयमाहरेत अभिश्यका सनग अश्रुपातम नखचेदम अभ्यंगम अनुलेपनम तो इतनी वस्तुय करने का भाव मिश्रजी मना कर रहे है श्त्रियों को कि इतनी चीजे निशिद्ध है ये न करे उसका हम साइंस देखेंगे एक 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 का तो मैंने स्थूल रूप से तो बता दिया है कि ये ये क्या क्या प्रभावकार्यम आसानी से वो समझ सकते है कि जो परिभ्रमन को उद्देजित न करे और परिभ्रमन को एकदम शांत न करे जो प्रवा है वो प्रवा को बनाए रखे एसी सब क्रिया कर सकते है लेकिन ये प्रवा को रोके और ये प्रवा को वेग दे एसी क्रियाये नहीं कर सकते हैं तो ये श्लोक का ये फलितार्थ हुआ ये भाव मिश्रजी भाव प्रकाश्ट नाम के ग्रंथ में इसका विवरण करते है आगे और भी विवरण करते हैं क्या करना चाहिए क्या नहीं तो ये निशित दुबाते हम फिर से अगले श्लोक में लेंगे नमस्कार चैतन वंतरी